छात्रों, हमने पहले वीडियो में कविता की प्रथम छह पंक्तियों का सरल अर्थ और भावार्थ समझने का प्रयास किया। अब हम कविता की आगे पंक, आगे की पंक्तियों का अर्थ और भावार्थ समझेंगे। विजय केवल लोहे की ही नहीं, धर्म की रही धरा पर धूम, भिक्षु होकर रहते सम्राट, दया दिखलाते घर घर घूम। प्रस्तुत पंक्तियों में कवि ने भारतीयों की विशेषता का वर्णन करते हुए कहा है कि विजय अर्थात जीत, लोहे अर्थात अस्त्र और शस्त्र। भारतवासियों ने मात्र अस्त्र और शस्त्र के बल पर ही लोगों को नहीं जीता, बल्कि उन्होंने शांति और प्रेम से भी लोगों को जीतने का प्रयास किया। भारतवासी सदा से ही न्याय और धर्म के मार्ग पर चलने वाले थे। उनके द्वारा चलाए गए, प्रवर्तित किए गए मानव धर्म की धूम सारी धरती पर रही। अर्थात उन्होंने मानव कल्याण के लिए जो भी प्रयास किया, उसका फल, उसका परिणाम, उसका प्रभाव सारी धरती पर, सारे संसार में देखा गया। भिक्षु होकर रहते सम्राट, सम्राट अर्थात राजा महाराजा, भिक्षु भिक्षुक भिखारी होकर रहते। इस पंक्ति में कवि ने सम्राट अशोक के जीवन की घटना का वर्णन किया है। जब उसने अपना सारा साम्राज्य, राजसी ठाट बाट और ऐश्वर्य त्याग करके बौद्ध धर्म ग्रहण कर लिया और मानव मात्र के कल्याण के लिए, अपनी प्रजा के कल्याण के लिए भिक्षु का जीवन व्यतीत करना स्वीकार कर लिया। दया दिखलाते घर घर घूम और बताया कि भिक्षु का जीवन स्वीकार करने के बाद मानव मात्र के कल्याण के लिए हमारे राजा महाराजा घर घर घूम अर्थात प्रजा के बीच जाकर के उनके सुख और दुख को जानने का प्रयास किया और हर प्रकार से प्रजा के दुखों का निवारण करने का उन्होंने हर संभव प्रयास किया।
गोरी को दिया दया का दान। यहाँ पर एक ऐतिहासिक प्रसंग है। गोरी अर्थात मोहम्मद गोरी, जो एक आक्रमणकारी था। इतिहास में ऐसा लिखा गया है कि उसने सत्रह बार भारत पर आक्रमण किया था और हमारे देश के प्रतापी राजा पृथ्वीराज चौहान जी ने उसे बार बार परास्त किया, पर पराजित होने के बाद भी कभी उन्होंने उसकी हत्या करने का प्रयास नहीं किया। हर बार उस पर दया दिखा करके उसे प्राण दान दे दिया था। ऐसे प्रतापी राजा थे हमारे देश के। चीन को मिली धर्म की दृष्टि। चीन को धर्म की दृष्टि, धर्म का स्वरूप, धर्म की शिक्षा हमारे देश भारत से ही मिली। अर्थात बौद्ध धर्म जो हमारे देश में जिसका उदय हुआ, गौतम बुद्ध द्वारा जिसका प्रवर्तन किया गया, चलाया गया, वह बौद्ध, उस बौद्ध धर्म से चीन के लोगों को, चीन के निवासियों को धर्म की शिक्षा मिली। मिला था स्वर्ण भूमि को रत्न। स्वर्ण भूमि अर्थात जावा और सुमात्रा नामक देश। इनको क्या मिला? रत्न मिला। रत्न कौन से? बौद्ध धर्म के तीन रत्न, बुद्ध, धम्म, संघ। हाँ? अर्थात यहाँ भी बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार हुआ और वहाँ के लोगों ने भी बौद्ध धर्म की विशेषताओं को समझते हुए उसे मन से, आत्मा से स्वीकार किया। शील शील का अर्थ है संस्कार, आचार, व्यवहार, मर्यादा का ज्ञान। शील की सिंहल को भी सृष्टि, सिंहल अर्थात श्रीलंका कहा जाता है कि बौद्ध धर्म ग्रहण करने के बाद सम्राट अशोक ने अपने पुत्र महेंद्र और अपनी पुत्री संघमित्रा को बौद्ध धर्म के प्रचार प्रसार के लिए श्रीलंका भेजा था और वे वहाँ जाकर के वहीं के होकर रह गए। उनके द्वारा श्रीलंका निवासियों को बौद्ध धर्म की शिक्षा प्राप्त हुई।
किसी का हमने छीना नहीं। बताया भारतवासी शांति स्वभाव के थे और उन्हें जो कुछ उनके पास था उसी में वे संतुष्ट रहने वाले थे। कभी भी उनका प्रयास नहीं रहा कि वे किसी दूसरे का अधिकार छीने। प्रकृति का रहा पालना यही। पालना अर्थात वह स्थान जहाँ पर सबको आश्रय मिला, सबको शरण मिली, सबका पालन पोषण हुआ। अर्थात भारतवासी ही नहीं, तमाम विदेशी यहाँ पर आए और भारतवासियों ने उन्हें मन से आत्मा से स्वीकारा, उन्हें अपने स्वजनों जैसा स्नेह दिया, सम्मान दिया और प्रेम दिया और भारतवासियों के ऐसे आत्मीयतापूर्ण व्यवहार से वे इतने प्रभावित हुए कि यहीं के होकर रह गए। मिला था अच्छा किसी का हमने छीना नहीं, प्रकृति का रही रहा पालना यही। हमारी जन्मभूमि थी यही, कहीं से हम आए थे नहीं। हमारी जन्मभूमि थी यही। इन पंक्तियों में कवि यह बताना चाहता है हुँ, कि तमाम कुछ इतिहासकार, पश्चिमी इतिहासकार जो हैं, उनका ऐसा मानना है कि जो आर्य थे वो मध्य एशिया से आए थे। पर कवि का ऐसा विचार है, कहना है कि भारतवासी कहीं से आए नहीं हैं, बल्कि यह भारत भूमि ही उनकी जन्मभूमि है, उनका मूल स्थान है। चरित थे पूत, चरित मतलब चरित्र, पूत मतलब पवित्र। भारतवासी बड़े ही चरित्रवान थे। न्याय, धर्म, दया, करुणा, सेवा, सहयोग और परोपकार की भावना से परिपूर्ण थे। भुजा में शक्ति, बड़े ही पराक्रमी थे, शक्तिशाली थे, सब प्रकार के पौरुष से संपन्न थे। नम्रता रही सदा संपन्न। बताया कि शक्तिशाली, पराक्रमी और पौरुष से संपन्न होते हुए भी वे बड़े विनम्र और शांति स्वभाव के थे। उन्होंने अपने बल, अपनी शक्ति, अपनी ताकत का प्रयोग कभी किसी को सताने के लिए या पीड़ा पहुँचाने के लिए नहीं किया। हृदय के गौरव में था गर्व। हृदय में इस बात का गर्व था कि हम भारत जैसे महान देश की धरती पर हमने जन्म लिया है। उन्हें अपने देश, इस महान देश पर गर्व होता था, गौरवान्वित होते थे। किसी को देख न सके विपन्न। विपन्न मतलब दरिद्र, दुखी, अर्थात भारतवासी दया, करुणा, सेवा, सहयोग की भावना से संपन्न थे, परिपूर्ण थे। और जहाँ किसी को उन्होंने दुखी अवस्था में देखा, उसकी हर संभव सहायता करने का प्रयास किया। कविता का शेष भाग अगले वीडियो में।